एवरीवन, चलो अभी बैंक देखने वाले हैं कि how to recover losses. बहुत सारे लोग इसमें ज्यादातर कंफ्यूज होते रहते हैं कि लॉसेस कैसे रिकवर करें, समझ में नहीं आता, और उनके मन में एक्चुअली लॉसेस को रिकवर करना होता है। एक्चुअली में अगर मैं आपको बता दूं तो आपके मन में कभी भी लॉस को रिकवर करना नहीं होना चाहिए। कुछ पॉइंट्स है मैंने आपको यहाँ पर नोट डाउन किए हैं कि किस तरीके से अगर आप ये पॉइंट्स को फॉलो करते हो तो आपको पता चल जाएगा कि आप लॉसेस कैसे रिकवर भी कर सकते हो, या फिर अगर आप नए भी ट्रेडर हो तो आप नए भी मार्केट में पैसे बनाना चाहते हो तो आपके लिए भी उतना ही ज्यादा काम आने वाला है। तो उस चीज को अच्छे से देखिए, समझिए, ताकि आपको आने वाले टाइम में थोड़ा सा इससे बेनिफिट हो जाए। देखो चीजें यहाँ पर जो मैंने लिखा रखी है ना, वो सारी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब बस इस चीजों को आपको देखना है, समझना है, मैं कैसे रिएक्ट कैसे देख रहा हूँ एंड मेरा कैलकुलेशन कैसा होना चाहिए, क्या क्या चीजें होनी चाहिए, सारी चीजें मैं आपको बता रहा हूँ। सिंपल सिंपल चीजों को नोट करते हैं, क्या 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 आपके पास होना चाहिए ताकि आप आने वाले टाइम में मार्केट से दिक्कत ना क्रिएट करो। तो अभी फिलहाल के लिए देखेंगे तो फर्स्ट जो हमारा पॉइंट है यहाँ पर, ये फर्स्ट वाला पॉइंट है हमारा pre market analysis. Pre market analysis का इसका मतलब क्या होता है, एक सिंपल सा देखो, प्री मार्केट एनालिसिस मतलब क्या, मैं एवरी डे पे आपको एक एनालिसिस के वीडियो शेयर करता हूँ। आपके लिए मैं एवरी डे के एनालिसिस वीडियो शेयर करता हूँ और उसकी एक्यूरेसी कितनी आपको पता है, कितना राइट में रहता हूँ ये आपको ऑलरेडी पता है। सो, अगर मेरा प्री मार्केट एनालिसिस, अब मैं डेली आपको एनालिसिस वीडियो देता हूँ और उसका रिजल्ट आपको ऑलरेडी पता है कि कितना परफेक्ट रिजल्ट निकल के आता है और किस तरीके से रिजल्ट निकल के आता है। सो ऑलरेडी आपको पता है। तो जस्ट सिंपल देखो कि प्री मार्केट एनालिसिस आपको क्या पता होना चाहिए, आपका एक प्लान डिसाइडेड होना चाहिए, आपके पास एक प्लान होना चाहिए कि कल अगर मार्केट गैप अप ओपन हुआ तो मैं कैसे ट्रेड करूंगा, मार्केट अगर गैप डाउन ओपन हुआ मैं कैसे ट्रेड कर सकता हूं, या फिर मार्केट फ्लैट ओपन हुआ तो मैं कैसे ट्रेड कर सकता हूं। आज का सेशन ज्यादातर लिखने वाला नहीं है, लेकिन समझने वाला ज्यादा टॉपिक रहने वाला है। आपके पास एक प्रॉपर प्लान होना चाहिए, उसको ही बोलते हैं प्री मार्केट एनालिसिस। मतलब मार्केट ओपन होने के पहले अगर आपके पास वो एनालिसिस है, अगर आपको पता है कि आप क्या चीजें कर रहे हो और कैसे चीजें करने वाले हो, तो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेंगे मार्केट से, क्योंकि आप अनवांटेड ट्रेड से हमेशा बचोगे। मतलब देखो सर, हमने प्लान करके रखा है कि अगर मार्केट गैप ओपन हो, मार्केट अगर यहाँ पर ट्रेड कर रहा था इस नीचे, अगर मार्केट सीधे यहीं पर ओपन हो जाएगा तो मेरा प्लान क्लियर है यहाँ पर कि मैं मार्केट को बाय ही करने वाला मेरा प्लान है। तो अब यहाँ पर अनवांटेड जो ट्रेड करते हैं ना, हम सेल करेंगे, बार बार इन आउट करेंगे, ये करेंगे, वो गलती आपकी नहीं होगी अगर आपके पास वो प्रॉपर प्लान होगा तो। अगर वो प्लान के साथ अगर आप वर्कआउट करते हो तो आपकी ओवर ट्रेडिंग स्टॉप आउट हो जाएगी, आपका अनवांटेड ट्रेड बंद हो जाएंगे, आपका लॉसेस है वो लिमिट में रहेंगे हमेशा। तो उन सारी चीजों के लिए आपको बहुत ज्यादा जरूरी है कि प्री मार्केट एनालिसिस। मैं हर दिन आपको नौ तीन बजकर पंद्रह मिनट पे वीडियो शूट करता हूँ एंड नॉर्मली सात बजे के आसपास, छह बजे से सात बजे के बीच में मैं आपको Youtube पे वीडियो डाल देता हूँ। कल के लिए एनालिसिस मेरा क्या होने वाला है। अब मैं ये क्यों कर रहा हूँ, आपके लिए कर रहा हूँ, मेरे खुद के लिए कर रहा हूँ। नॉर्मली मैं ये खुद के लिए बनाता हूँ, मैं खुद जो एनालिसिस करता हूँ वो बस मैं पहले मैं एनालिसिस लैपटॉप में बैठे बैठे किया करता था, जस्ट लाइक that के मैं क्या करता था, सिंपल मैं मेरा लैपटॉप लूंगा, ओपन करूंगा, मैं सामने बैठूंगा, मैं मेरी एनालिसिस करूंगा, चलो ठीक है, I am done for the day, मैं डन करूंगा। लेकिन मैं आजकल क्या कर रहा हूं, मैं आजकल यही करता हूं कि मैं जो एनालिसिस अभी फिलहाल के लिए करता हूं वो एनालिसिस आपके सामने ही करता हूं। मेरा प्लान भी मेरे आपके सामने ही करता हूं और मैं उसी प्लान के ऊपर वर्कआउट करता हूं। मुझे अलग से एनालिसिस करने की जरूरत नहीं है। तो मेरे पास हो क्या जाता है कि पहले सबसे पॉइंट मेरा निकल के आता है कि मेरे पास मेरा प्री मार्केट एनालिसिस रेडी रहेगा, मेरे पास ये कंप्लीट हो। उसके बाद आता है आपका, ये हमने देखा कि एनालिसिस अगर मेरे साथ है तो अनवांटेड ट्रेड से मैं बच जाऊंगा और हर एक चीज से मैं यहां से नॉर्मली बच जाऊंगा। अब सेकंड स्टेज आती है, सेकंड जो आता है हमारा वो आता है हमारा सेटअप। अब सेटअप क्या है, सेटअप क्या है, सिंपल सा सेटअप देखो, मैंने अब मैं हमेशा क्या बोलता हूँ आपको, एनालिसिस बताता हूँ कि मैं क्या, क्या करने वाला हूँ। मेरे पास क्या प्लान है कि मार्केट अगर ये रेंज में है, मैं आपको बोलता हूँ कि इस रेंज से मार्केट अगर कल गैप अप ओपन हो जाता है, कहीं पर एक गैप अप ओपन हो जाएगा तो मेरे क्या प्लान चलने वाला है। मैं अगर यहाँ पर मार्केट ओपन हो जाता है तो मेरे पास अब यहाँ पर ऐसे ही तो मैं ट्रेड नहीं करता हूँ, मैं ऐसे ही कहीं पर भी जाकर ट्रेड तो नहीं करूंगा। भले ही मार्केट यहाँ पर ओपन हो, मैंने डिसाइड किया कि मार्केट को बाय करना है, लेकिन मैं बाय ही करूं ओपन करती या फिर ये नीचे चला आएगा तो मेरा स्टॉप लॉस हिट होगा और बहुत बड़े लॉसेस हो सकते हैं। सो इसको बचने के लिए मेरे पास चाहिए एक सेटअप। मतलब मैं आपको बहुत बार बताता हूँ, आप समझोगे कि नीचे अगर एक ग्रीन रेड कैंडल की बनने दो एंड इस रेड कैंडल का लो टूटेगा तभी हम सेल करेंगे, अदरवाइज हम सेल नहीं करेंगे। सो ये रेड कैंडल बनना इट्स माय सेटअप, ये मेरा सिचुएशन है, मैं स्ट्रैटेजी नहीं बोल रहा हूं, समझो। मैं आज तक सबसे ज्यादा Youtube पे और Instagram पे, सोशल मीडिया पे एक ही चीज के लिए फेमस हूं कि बकवास चीजों से मैं हमेशा मेंबर्स को बचाया हूं। एंड मैं बोलता हूं, हमेशा बोलता हूं कि रियल मार्केट को सीखो, स्ट्रैटेजी से हमेशा दूर रहो, स्ट्रैटेजी से लिमिटेड पैसा बनता है, अगर बड़ा पैसा बनाना है तो रियल मार्केट को अंडरस्टैंड करो। Actually what is a real market? Real market is a just simple thing कि मार्केट यहां से नीचे गया तो क्यों गया, ऊपर आया तो क्यों आया, फिर नीचे ही क्यों जाएगा, यहां पर ऐसा क्या बनेगा और ऐसा क्या बनने के बाद मुझे ट्रेड करना पड़ेगा, ये नीचे ही क्यों जा रहा है, ये ऊपर आ गया तो यहीं से ये वापस क्यों घूमेगा, यहां तक ही नीचे क्यों जाएगा, ये जो सारी चीजें हैं ये मैं सिखाने की कोशिश करता हूं आपको मेरे साथ। इसीलिए आज तक एक ही चीजों के लिए omi sakhalkar को देखा जाता है कि रियल मार्केट सीखने के लिए मिलता है, बकवास चीजों से दूर रहते, स्ट्रेटजी से नहीं। I am just telling you the setup. What is a setup? Setup is just simple thing. Setup is just simple thing. क्या है सेटअप? सेटअप का मतलब है कि मैं प्लान में रेडी हूं। What is a plan? जैसे मार्केट यहां पर है, मेरा अगर यहां पर ओपन हो जाएगा तो मुझे ऐसा क्या सिग्नल चाहिए कि जो सिग्नल को देखकर मैं कल बाय करूं, या फिर ऐसा क्या सिग्नल चाहिए मुझे कि वो सिग्नल को देखकर मैं सेल करूं। वो सिग्नल होते हैं उसको हम सेटअप बोलते हैं, स्ट्रैटेजी नहीं। स्ट्रैटेजी का मतलब होता है कि मैं अगर अच्छा बंदा हूं, मुझे चलने भी आ रहा है, मैं फिर भी दो साइड मेरे बाजू में कुछ वो व्हील वाली चेयर लेकर बाजू में बैठूंगा और उस व्हील चेयर से चलूंगा। It's like a strategy. ये स्ट्रैटेजी होता है, मतलब मुझे पहुंचना तो है वहां पर, लेकिन मैं कार लेकर जाऊंगा। अगर कल आपके पास कार ही ना हो तो पहुंचना तो है ना हमें भाई, पहुंचना तो है, लेकिन मेरे पास कार ही ना हो तो, तो क्या मैं मत पहुंचू या मैं ना जाऊं? मुझे आज सिंपल है, मुझे मेरे अकाउंट में आज ओनली वन लाख रुपीज है, मुझे पहुंचना है वन सीआर तक मेरे अकाउंट में रहने चाहिए। This is my goal. मेरे पास कुछ भी नहीं है, मेरे पास कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं पहुंचूंगा जरूर। कैसे? मेरे नॉलेज के हिसाब से। मेरे पास कुछ नहीं, ना मेरे पास इससे ज्यादा, ना मेरे पास पैसा है, इससे मेरे पास ना मुझे कुछ मेंटर है, ना मेरे पास कोई क्लासेस है, ना मेरे पास कोई स्ट्रैटेजी है, लेकिन मुझे इतना ही पता है मुझे पहुंचना है। वो आपका सेटअप आपको माइंडसेट बना के देगा, वो आपको सेटअप बोलेगा कि क्या, कि नहीं भाई तुझे जाना है ना तो डेली के दो परसेंट प्रॉफिट कमा ले, धीरे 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 पहुंचेगा। डेली का वन परसेंट प्रॉफिट कमा ले, पहुंचेगा। दिल का ओनली टू परसेंट का रिस्क लेके चल, दिन का टू परसेंट का रिस्क ले ले, तीन परसेंट का प्रॉफिट कमा ले, वन परसेंट हमेशा तो प्लस में रहेगा, पॉजिटिव में रहेगा, एंड फिर धीरे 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 तो यहां तक पहुंचेगा। पहुंचे हम जरूर, भले किसी का सपोर्ट ना हो, लेकिन पहुंचे जरूर। इसको बोलते सेट, सेटअप। लेकिन स्ट्रैटेजी क्या होती है? स्ट्रैटेजी यही बोलती है कि भाई ऐसे ही चलना है तुझे। मतलब स्ट्रैटेजी का मतलब ये होता है कि तुम्हारे पास कुछ नहीं है, कार नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन बस है कि यहां पर है कि मुंबई में आप खड़े हो, मुंबई में हो, एंड ये मुंबई में आपको बताया गया है कि एक वीक में, एक हफ्ते में एक बस निकलती है ओनली संडे को। इस संडे को बस निकलती है ग्यारह बजे सुबह, सुबह ग्यारह बजे, और आपको बस उसी बस से जाना है, आपको बस उसी बस से जाना है। अभी तो चल रहा है मंडे ना मेरे भाई, मंडे चल रहा है, मेरे पास अभी छह डेज है, तो क्या, तो ऐसा क्या करूं मैं, छह डेज थोड़ी वेट कर सकता हूं। मंडे शुरू है, मुझे जाना है संडे को, एक ही बस है, उसके सिवा कोई ऑप्शन नहीं है। नो नो नो, मैं नहीं वेट कर सकता, मुझे दिल्ली तक पहुंचना ही है। I don't care about that, मुझे दिल्ली तक पहुंचना ही है। दिल्ली दूर है मुझे भी पता है, लेकिन पहुंचेगा कैसे? आपका सेटअप बोलेगा। सेटअप क्या बोलेगा? सेटअप बोलेगा भाई देख, हाईवे पे खड़ा रहे, किसी ट्रक को हाथ कर, किसी बस को हाथ कर, किसी कार को हाथ कर, क्या पता कोई लिफ्ट दे दे, पहुंचेंगे जरूर। That's called a setup, जो आप खुद क्रिएट करते हो खुद के लिए, और वही आपको सीखना होता है। हाँ, लेकिन ये सेटअप तब आप क्रिएट कर पाओगे जब आपके उसके बारे में माइंडसेट होगा, माइंडसेट होगा। तो सेटअप ये बनने के लिए आपको पहले लर्निंग भी करना पड़ेगा, लर्निंग जरूरी है उसके लिए। तो ये चीजों को समझो कि मैं स्ट्रैटेजी को क्यों ज्यादातर नहीं बोला। मैंने आज तक मेरे मेंबर को खोल के कभी कुछ, अगर मेरे मेंबर वीडियो देख रहे तो उनको पहले ही पता है, कमेंट डाउन here, क्या मैंने आज तक कभी कभी कोई स्ट्रैटेजी दिया है? मैंने आपको सेटअप दिया है। What is a setup? मैं बोलता हूं आपको कि मार्केट अगर ऐसे बिहेव करेगा तो यहां पर ऐसा क्या करेगा, वो देखकर ट्रेड करो। This is like a setup. Setup मतलब जो दिख रहा है उसी में इंप्लीमेंट करके मार्केट को ट्रेड करना। स्ट्रैटेजी क्या बोलती है? स्ट्रैटेजी ये बोलती है कि आपका आरएसआई लगाओ, आपका आरएसआई लग जाएगा। स्ट्रेटजी बोलती है आरएसआई के दो लाइन लगे हुए हैं, ऊपर के लेवल पे 60 है, नीचे के लेवल पे 40 है। हाँ, आरएसआई बोलते हैं कि अगर आरएसआई यहाँ पर क्रॉस करेगा, इसको ब्रेकआउट आरएसआई का, तो हम यहाँ पर बाय करेंगे। अरे मेरे भाई कौन वेट करेगा इसके लिए? मैं नहीं करना चाहता इसके लिए वेट। अब ये मोमेंटम है। आरएसआई क्या काम करता है? आरएसआई ये काम करता है कि वॉल्यूम वेटेड एवरेज दिखाता है, मतलब कितना वॉल्यूम मार्केट में आया है नीचे से, वो वॉल्यूम यहां पर कैलकुलेट होता है और इसका रिफ्लेक्शन आपको चार्ट पे आता है। अब ये वॉल्यूम पहले आएगा, फिर यहां पर रिफ्लेक्ट होगा, फिर आरएसआई मूव करेगा, फिर आपका चार्ट मूव करेगा। और तब तक यहां पर सब लोग बाय करके बैठे, सब लोग यहां पर बाय करके बैठे, आपकी एंट्री हो जाएगी यहां पर। क्या फायदा उस चीज का? कुछ भी नहीं फायदा है, कुछ भी फायदा नहीं हुआ इस चीज का, कुछ भी फायदा नहीं हुआ। क्या फायदा है ऐसी चीज का? दुनिया सारी यहां पर बाय कर रही है, यहां पर बाय कर रही है और हम बाय कर रहे हैं यहां पर। क्या फायदा इस चीज का? कुछ भी नहीं। So this is a strategy and इसीलिए मैं आपको हमेशा दूर रखता हूं कि स्ट्रेटजी से दूर रहो, सेटअप के ऊपर काम करो, खुद के एनालिसिस के ऊपर काम करो। प्री मार्केट एनालिसिस हुआ, सेटअप समझ में आए, चलो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। ज्यादा नहीं खींचूंगा, सिंपल सिंपल चीजों से बताऊंगा। Next is the calculation. अब what is the calculation? What is the calculation? Simple calculations क्या होते हैं? कैलकुलेशन का एक सिंपल सा रूल फॉलो करो। डे लॉस फिक्स रखो, डे प्रॉफिट कभी भी फिक्स नहीं होना चाहिए, not fixed. Simple आपके लैंग्वेज में not fix, loss fix, हमेशा फिक्स। ये लॉक है, इसको लॉक लगा लो, इसको लॉक लगा लो, ये फिक्स है, ये नहीं चेंज होगा, चेंज ये होगा। मतलब दिन का वन थाउजेंड रुपीज का मैं रिस्क ले रहा हूं, वन थाउजेंड रुपीज का मेरा लॉस लिमिट है, अगर इतना आउट हो जाएगा मैं मार्केट से आउट, प्रॉफिट मार्केट के ऊपर छोड़ दूं। मार्केट क्या पता मुझे दो हजार भी दे, क्या पता मार्केट तीन हजार भी दे, क्या पता मार्केट पांच हजार भी दे। So it is completely depend ना कि मार्केट दे सकता है। सो कैलकुलेशन पहले डिसाइडेड करो। अब कैलकुलेशन में क्या क्या चीजें होगी? कैलकुलेशन में बहुत सारी चीजें हो सकती है। आप रिस्क को लिमिट कर सकते हो, आपके ओवर ट्रेडिंग को लिमिट कर सकते हो, आपके माइंडसेट को लिमिट कर सकते हो, आपके साइकोलॉजी को लिमिट कर सकते हो कि प्लान बनाओ, उसी के साथ वर्कआउट करो। अगर स्टॉक मार्केट में सस्टेन करना है, अगर स्टॉक मार्केट से बहुत बड़ा पैसा बनाना है, तो आपके लिए एक रूल आपके लिए हमेशा फॉलो करेगा, वो है डे लॉस का लिमिट। ये हमेशा फिक्स ही होना चाहिए। अगर आप ये फिक्सिंग के साथ चलते हो तो आपके लॉसेस धीरे धीरे रिकवर करना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब लॉस हो क्यों रहे अनवांटेड? क्योंकि आपका लिमिट ही फिक्स नहीं है ना, आपका लॉस ही फिक्स नहीं है। अगर आपका लॉस फिक्स होता तो श्योर है क्या कि मार्केट की क्या हिम्मत है कि आपके घर से पैसे लेके चले जाए? मार्केट की भी हिम्मत नहीं है ना कि मार्केट आपके घर से पैसे लेके चले जाए। ऐसा तो मार्केट करने नहीं वाला।
ऐसा मार्केट करता है क्या कभी भी कि आपके घर में आकर पैसा लेके चला जाता है? नो, not at all. आप मार्केट को 2000 का रिस्क ले रहे हो, मार्केट आपको बोलेगा 2000 का रिस्क लॉस दे दे। आप मार्केट से 5000 का लॉस ले रहे हो, मार्केट बोलेगा मुझे 5000 का लॉस दे दे। मार्केट कभी अपने हिसाब से कभी नहीं करेगा। यहाँ पर आप जो बोलेगे उतना ही करता है मार्केट, आप जो बोलोगे उतना ही करेगा, ये मन से कुछ नहीं करेगा, कुछ भी मन से नहीं करेगा। आप जितना देने के लिए रेडी हो उतना ही लेने के लिए रेडी रहेगा। आप डिसाइड करो कि आपको कितना देना और कितना नहीं देना है। This is completely fix रहना चाहिए आपके हाथ में, कंप्लीटली आपके हाथ में फिक्स होना चाहिए। लॉस को हमेशा लिमिट में रखो, प्रॉफिट को हमेशा एक्सटेंड करो। प्रॉफिट मार्केट के ऊपर छोड़ दो, क्या पता this last दो दिन से जैसे मार्केट गिरा था, मैंने टॉप पे आपको बता दिया था कि क्या होने वाला है। उस टॉप से 1000 पॉइंट का रैली निकल के आया, 1000 पॉइंट का रैली निकल के आया सेल साइड में। मैंने खुद 700 पॉइंट्स कैच आउट कर लिए। कितने? 700 पॉइंट कैच कर लिए मैंने। बन गया ना, पूरे महीने का पैसा बन गया दो दिन में। So why you are not taking that? Just follow the calculations, simple. Next topic क्या रहने वाला है? नेक्स्ट है माइंडसेट। अब देखो माइंडसेट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं जो अभी आपको बताने वाला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है माइंडसेट। ये क्यों इतना जरूरी है बता देता हूं। अब मैं, मैं थोड़ा सा हमारा प्रमोशन भी करूंगा इसमें बोलकर बताता हूं। माइंडसेट क्या होता है? माइंडसेट की स्टार्ट होती है लर्निंग से। माइंडसेट की स्टार्ट होती है लर्निंग से। अब ये लर्निंग आप दो चीजों से कर सकते हो। एक, स्कूल में भी जैसे पढ़ते हैं हम, लर्निंग क्या होती है? दो चीजों से होती है, यहां पर कर देते हैं। लर्निंग क्या होती है? एक आप कर सकते हो आपके बुक्स से, दूसरा एक होता है प्रैक्टिकल चीजों से। आप प्रैक्टिकल चीजें कौन सिखाता है? ये आपको सिखाता है आपका मेंटर, मेंटर। एंड ये बुक्स आपको क्या सिखाती है? ये बुक्स आपको सेल्फ लर्निंग करने के लिए मोटिवेट करती है। आप सेल्फ लर्निंग कर सकते हो, राइट? ये दो चीजें होती है। अब आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन सी जगह पर जाना है, आपको कौन सी जगह पर जाना है, क्या कहा जाना है, आपको लर्निंग करने कौन सा चूज करना है। कई बार क्या हो जाता है ना, कई बार लोग दो तीन क्लासेस कर लेते हैं एंड फिर बोलते हैं कि हमें रिजल्ट नहीं मिला। उसका सिंपल रीजन बता देता हूं। देखो, एक, एक पर्सन है कि ये है ए बी सी, एक पर्सन है, इसने क्या किया, इसने किया यहां पर चले आते, एक सर किया यहां पर है ओमी सर जस्ट लाइक मी, यहां पर है कोई X Y Z, X Y Z mentor लिख देता हूं ताकि कंफ्यूजन में ना रहे, मेंटर है, राइट। अब ऐसा तो होने नहीं वाला ना कि इसने आपको कुछ भी ना सिखाया हो, ऐसा तो नहीं होने वाला। इसने आपको भले ही आपको हंड्रेड परसेंट नहीं मिला हो कुछ भी, लेकिन इसने भी आपको कहीं ना कहीं दो चीजें देके चली होंगी। एक यहां पर कुछ बैड, बैड एक्सपीरियंस भी मिले होंगे, कुछ गुड एक्सपीरियंस भी मिले होंगे। और ये बैड एक्सपीरियंस को ना निकाल दो आपके लाइफ से, ये आपके लिए कोई काम का नहीं है। लेकिन जो गुड है ना वो लेके चलो ना, ये आपका ये लेके चलो, क्योंकि यहां से आपने कितना सीखा, ट्वेंटी परसेंट, और कोई मेंबर मिला आपको, वो सिखाएगा आपको ट्वेंटी परसेंट। और आपने कहीं क्लास किया, वो सिखाएगा आपको ट्वेंटी परसेंट। कितना बन गया? मोर देन सिक्सटी परसेंट आपके बन गया, बन गया ना सिक्सटी परसेंट। बस आपको कितना है, चालीस परसेंट गेन करना है, वो आपको एक्सपीरियंस काम करेगा। आपको बचा हुआ फोर्टी परसेंट जो है वो कौन काम करेगा आपका? आपका एक्सपीरियंस आपको सिखा के चला जाएगा, सिखा के चला जाएगा। हाँ, अगर आप मेरे पास आते हो, मैं पूरा पूरा कोशिश करता हूं, देखो मैं मैं खुद को बड़ा क्यों बोलूं, कोई जरूरत ही नहीं है, सिंपल है, कोई जरूरत ही नहीं है। लेकिन मैं क्या सिखाता हूं, मेंटर को क्या सिखाना चाहिए, मेंटर को क्या सिखाना चाहिए और मैं क्या सिखाता हूं। देखो सिंपल सा हमेशा एक कैलकुलेशन को फॉर हमेशा याद रखना, सिंपल सा कैलकुलेशन को हमेशा याद रखना कि अगर आप मेरे पास आ रहे हो, किसी भी मेंटर का हर एक यही काम होना चाहिए, क्या कि अगर आप मेरे पास आ रहे हो तो क्या देखकर आ रहे हो कि मैं प्राइस को रीड करता हूं, मैं प्राइस को रीड करने में मैं मास्टर हूं। मैं कोई इंडिकेटर लगा के बताता हूं आपको नहीं, मैं कोई बहुत रॉकेट बड़ा साइंस बताकर बताता हूं कुछ भी नहीं। मैं कितना सिंपल मार्केट आपको समझाता हूं कि मार्केट यहां पर ओपन हो रहा है तो क्या चीजें हो सकती है, मेरा माइंडसेट क्या बोल रहा है, मेरा क्या लॉजिक बोल रहा है। मैं इतना ही सिंपल आपको मार्केट ओपन करके देता हूं। एम आई राइट और रॉन्ग? इतना ही देता हूं ना। सो, मेरी मास्टरी किसमें है? प्राइस में। मेरी मास्टरी किसमें? प्राइस में। अब what is a price? जो हम बोलते हैं प्राइस एक्शन, क्या बोलते हैं हम इसको? Price action. एक्चुअली में देखा जाए तो आपका chart pattern, candlestick, trend line, breakouts, RSI, indicators, MACD, जो भी दुनिया भर की सब चीजें, सब कुछ इसमें आता है, सब कुछ इसमें आता है, हर एक चीज। और मेरी मास्टरी किसमें है? The only price action. Chart को देखकर बता सकता हूं कि चार्ट में क्या चल रहा है। अब मैं इतना कॉन्फिडेंस के साथ ठोक के बोल रहा हूं ना कि चार्ट को देखकर बता सकता हूं। This is my confidence and ये आपके अंदर भी होना चाहिए। ये कब आएगा? जब आपको उसका पता है कि कैसे देखना है। अगर मुझे गाड़ी चलाना आती है लेकिन मैं घर में बैठकर गेम अच्छे से खेल रहा हूं और बोला मैं गाड़ी चला के दिखाऊंगा, भाई तो और कॉन्फिडेंस होगा, ठोक दोगे, राइट है ना। तो गाड़ी चलाने के लिए रियल प्रैक्टिकल भी नॉलेज चाहिए, उसके लिए ही आपको काम करता है आपका मेंटर। आपका मेंटर उसके लिए काम करता है। ये आपको प्रैक्टिकल नॉलेज दिखाएगा, चार्ट ओपन करके दिखाएगा कि भाई ये देख, ये चार्ट में बनेगा तो ऐसा बनता है, ऐसे मार्केट क्यों नीचे आता है, ऐसे मार्केट क्यों गिरेगा, ऊपर क्यों जाएगा। और एक बात मेंटर की बता देता हूं, मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है जो मुझे कमेंट करते हैं और मुझे जब मैसेज करते हैं तो मैं देखता हूं कि सर आप जो बोलते हो ना, मैंने हमने बहुत बार एक्सपीरियंस किया है कि जो लोग बताते हैं ना वो एक्चुअली में सिखाते ही नहीं है। मतलब जो स्क्रीन के सामने वो डेली देते हैं ना वो सिखाते नहीं है। मैंने ये बहुत बार सुना है, लेकिन मैं ऐसा नहीं करता। क्यों? क्योंकि आप लोग क्या देख कर आए हो कि भाई इसके पास एक नॉलेज है एंड वो देखना है हमें, वो कैसे जानता है मार्केट को। सो, मेरा काम बनता है आपको जो मैं कर रहा हूं जो मैं कर रहा हूं एक्चुअली में वही आपको रिटर्न में दे दूं, जो एक्चुअली में मैं कर रहा हूं वही आपको रिटर्न में मिलना चाहिए। रिटर्न में मतलब क्या है, आपको क्लास में मिलना चाहिए, वही क्लास में मिलना चाहिए, तभी जाकर आप परफेक्ट बनोगे, तभी जाकर आप सोचोगे कि नहीं ओमी सर के जैसे मुझे भी जानना है, ओमी सर के जैसे मुझे भी समझना है। सो ये होता है फंडा एक्चुअली मेंटर का। So this is my simple calculation कि आप कोई भी हो, कोई भी मेंटर हो, उनको रियलिटी ही देनी चाहिए। This is called a mindset, वो बना लो, right. This is ready to ready to accept. ये बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, शॉर्ट है लेकिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, रेडी टू एक्सेप्ट। और ये क्या होता है, देखो ये मार्केट की नहीं, हम हमारे नॉर्मल लाइफ में भी हम एक्सेप्ट नहीं कर पाते। मतलब कोई गलती की है, सोचो जैसे कि आपने कुछ गलती किया है, आपने कुछ गलती किया, कोई बोलता है तूने गलती किया, देख मुझे पता है तूने ऐसा नहीं बोला था, हम क्या बोलते हैं, यार मैंने ऐसे बोला ही नहीं है, हम बोलते हैं ना ठोक देते हैं, नहीं नहीं हमने बोला ही नहीं है, हम एक्सेप्ट नहीं कर पाते। वैसे स्टॉक मार्केट में भी यही फंडा चलता है कि अगर आपको 2000 का दिन का लॉस है, आपका 2000 रुपए का एसएल है और वो हिट हो चुका है, तो हम क्या करते हैं, उस चीज को रिकवरी करने के चक्कर में और ज्यादा डूबने की कोशिश करते हैं, और ज्यादा डूबते हैं हम। ऐसा नहीं करना है स्टॉक मार्केट में, और ऐसा कभी चलने भी नहीं वाला यहाँ पर। आपको क्या करना होता है यहाँ पर हमेशा, यहां पर आपको हमेशा सिंपल सी चीजें करनी होती है। 2000 लिमिट का आपका लॉस रीच आउट हुआ है, लिमिट आपका रीच हो गया, उस दिन के लिए लॉस को एक्सेप्ट कर लो, accept the loss, accept the loss and exit the market and then chill, शांत बैठ जाओ, कल का दिन मार्केट आएगा, कल देखेंगे, कल क्या होगा कैसा होगा देखेंगे। एवरी डे आप सही नहीं हो सकते, एवरी डे पे आप राइट कभी नहीं हो सकते, it is impossible, it is impossible. हाँ, एवरी डे आप सही भी नहीं हो सकते, एवरी डे आप रॉन्ग भी नहीं हो सकते। जिस दिन आप राइट हो आप बहुत बड़े पैसा बनाओ। जैसे 2000 रुपए का लिमिट रीच है, जैसे ही दो दिन में मार्केट पिछले गिरा है, 700 पॉइंट का पुट में बोल रहा हूं मैं, पी साइड में प्रॉफिट मिला है, पी साइड 700 पॉइंट का प्रॉफिट मिला है। सो अगर मैं सही हूं तो मैं ये कमाऊंगा, अगर मैं गलत हूं, मेरा रिस्क कितना था, ओनली 100 पॉइंट्स का, मेरा ओनली 100 पॉइंट का रिस्क था, एंड उसके आगे मैंने कमाए कितने, 700 रुपीज। अब कैसे कमाए आप सबको पता है, एनालिसिस तो पहले ही दे चुका था मैं। ये कमाया इतने छोटे से अंडर के साथ। जिस दिन मैं रॉन्ग हूंगा मैं 100 रुपीज देने के लिए रेडी हूं ना, क्या कर, क्या फर्क पड़ता है, लेके जा चले मेरे से, लेके जाओ मेरे से, I don't care about that, लेके जाओ। लेकिन जिस दिन मैं सही हूं मैं छोड़ूंगा नहीं फिर मार्केट को, पूरा पूरा लेके चला जाऊंगा। अगर आप ये सिंपल चीजें भी फॉलो करते हो ना, ये सब रूल्स अगर ये सिंपल फॉलो करते हो, प्री मार्केट एनालिसिस आपके पास प्रॉपर होनी चाहिए, सेटअप माइंडसेट तैयार होना चाहिए, कैलकुलेशंस रेडी होनी चाहिए, मैं रिस्क कितना लेने वाला हूँ, प्रॉफिट कितना लेने वाला हूँ, आपका माइंडसेट परफेक्टली होना चाहिए, मुझे सीखना है, लर्निंग करना है, मेंटर से सीखना है, बुक से सीखना है, व्हाटएवर किसी चीजों से सीखना है, choose your mindset and then simple ready to accept. Profit हो रहा है इसमें मैं और एक बता देता हूँ, रेडी टू एक्सेप्ट में दिन का प्रॉफिट हो रहा है, सोचो जस्ट एग्जांपल है, आपका दो हजार रुपए का रिस्क था, रिस्क था, आपने प्रॉफिट कमाया फोर थाउजेंड रुपीज का, फोर थाउजेंड रुपीज का आपने प्रॉफिट आपके हाथ में आ गया। अब हो क्या जाता है, आपने तो फोर थाउजेंड का प्रॉफिट कमाया, लेकिन मार्केट बहुत ज्यादा गिरा और आपको लग सकता था कि सर दस हजार का भी मेरा प्रॉफिट हो सकता था, होप दस हजार का भी हो सकता था। अब ये होप में आप क्या करोगे, इस होप में आप रॉन्ग एंट्रीज करना शुरू करोगे, मुझे अब थोड़ा कमाना है, मार्केट तो गिर रहा है ना, और थोड़ा कमाना है, और ये सोचते सोचते हम और भी ज्यादा डूब जाते हैं। लेट डिसाइडेड टू थाउजेंड रिस्क मिला, प्रॉफिट मिला चार हजार का, I am done for the day. Market बाहर में जाए, मार्केट आज एक हजार पॉइंट गिरे या फिर आज के दिन पे मार्केट पूरा जीरो हो जाए, I don't care about that, I don't care about that, and मैं कुछ सोचूंगा ही नहीं, मुझे कुछ आता ही नहीं है, खत्म, मैं फिनिश, मेरा काम हो चुका है, आई एम डन। दो हजार, चार हजार, आई एम डन, मुझे वन इशू टू मिला, I am done for the market, done. फिर उस पुट को मत ओपन करके देखो कि आपने सौ रुपए पे बाय किया था, सौ रुपए को कोई पुट बाय किया था, आपने दो सौ रुपए पे निकल गए और वो एंड में जाकर वो पहुंच गया एक हजार रुपए पे, भाई इतना बड़ा प्रॉफिट आठ सौ पॉइंट मैंने छोड़े, वो आपका है ही नहीं ना। घर में बैठकर अंबानी की गाड़ी देखकर लेना कि भाई मुझे चाहिए, ऐसे तो नहीं होने वाला। घर में बैठकर निकलना पड़ेगा, घर से बाहर, घर से बाहर निकलना पड़ेगा, लेना पड़ेगा, खरीदना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, परचेस करना पड़ेगा, सब कुछ करने के बाद ही मिलता है। तो होप आप समझ गए होंगे पूरे पॉइंट सारी चीजों से कि किस तरीके से एक माइंडसेट होना चाहिए। लॉस को रिकवर करना है तो बस ये सारी चीजों को यूज करो, आपका हंड्रेड एंड वन परसेंट सारी चीजें आपके धीरे धीरे प्रॉफिट में कन्वर्ट होने लगेगी। अगर आप नए भी हो तो भी इन पॉइंट्स को यूज आउट कर लो, यही पॉइंट्स आपको भी मार्केट में सस्टेन करा सकते, आपको बचा सकते हो, आपको लेके जा सकते, आपको जिता सकते। होप आज आपको समझ में आया होगा, मजा आया होगा। मैं मिलता हूं आपको इसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।